नमस्ते बंधुओं, जय श्री कृष्णा, राधे राधे। एक बहुत बड़ी बीमारी समाज में बनी हुई है और उसका नाम है BP, blood pressure. हाई हो जाता है कभी-कभी, किसी का बहुत लो हो जाता है। तो ये हो गया रक्त प्रवाह का संतुलन बिगड़ना। ये बीमारी नहीं है, ये रक्त प्रवाह का संतुलन बिगड़ जाता है। या तो रक्त का प्रवाह स्लो हो जाता है या तो हाई हो जाता है। तो दोनों स्थिति में शरीर को नुकसान हो सकता है, परेशानी हो सकती है। क्योंकि आप जानते हैं दोनों स्थिति कैसी है। अगर आपकी गाड़ी रोड पर आ, सीमा से अधिक स्लो चल रही है तो पीछे वाले लोगों को ट्रैफिक हो जाता है और ट्रैफिक होता है तो दिक्कतें बढ़ती हैं। या आप सीमा से अधिक स्पीड चलाते हैं तो भी उस स्थिति में भी सब पूरे रोड को डिस्टर्ब होता है। तो बॉडी का पूरा सर्कुलेशन ही ऐसा है। तो अगर आप BP से ग्रसित हैं, यानी आपको BP हाई है या BP आपको लो है, तो आप अपने घर पर ये अगर उपाय करते हैं तो आपका BP पूरी तरह से क्योर हो सकता है और आप बहुत जल्दी ठीक हो सकते हैं। आ, क्योंकि BP बीमारी नहीं है इसलिए वो ठीक होने वाली चीज़ है। मैंने कहा कि खून का प्रेशर बढ़ना या खून का प्रेशर कम होना, ये दोनों ही आपको बीमार रखते हैं और BP लो या हाई कहलाते हैं। तो आप इस स्थिति में आप पूरी तरह से मुक्त हो सकते हैं BP से। तो आपको चाहिए कि आप शीतली प्राणायाम सुबह करें 20 मिनट और शाम को 20 मिनट शीतली प्राणायाम। दोनों दांतों को बंद करके श्वास खींच लें और प्राणों से छोड़ें, थोड़ी देर अंदर रोकें तो ठंडी हवा जाएगी, गर्म हवा बाहर आएगी। अगर आप ऐसा 20 मिनट भी कर लेते हैं धीरे धीरे तो आपका BP उसी दिन पूरा प्योर हो जाता है, उसी दिन नॉर्मल हो जाता है। ऐसा अगर आप करते हैं तो आपको गोली खाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। अगर आपका BP हो जाता हाई तो ये प्रयोग करें, शीतली प्राणायाम करें या शीतकारी प्राणायाम करें। जीभ को गोल करके ऐसे हवा खींच सकते हैं। ये भी बहुत सुंदर प्रयोग है आपके लिए, ये बहुत लाभकारी प्रयोग है, इसमें किसी दवा की ज़रूरत नहीं है। और अगर आपका BP होता लो तो आप उसमें सूर्य वेधन प्राणायाम करें, नाक से श्वास खींच करके सीने में भर के बैठें, जैसे इस तरह से रोक ले छाती में, श्वास जब नहीं रुके तो श्वास को फिर नाक से ही छोड़ दें, दो श्वास धीमे धीमे नॉर्मल लेवें, फिर से इस प्राणायाम को करें। अगर आप इस तरह का प्रयोग करते हैं, जिनको लो है वो शीतली शीतकारी करें, जिनको हाई है वो सूर्य वेधन प्राणायाम करने से पूरी तरह से 10-5 दिन के अंदर ही आप नॉर्मल रेंज पे आ जाएंगे। और ये प्राणायाम अपना जीवन का साथी बना लो और जीवन में हमेशा फ्री रहो, गोली खाने की जरूरत नहीं पड़ेगी।